आई दादा उनका के कसम हम अपने हाथे हो दादा।
गौनाहा नरकटियागंज भिखना ठोरी मार्ग में ट्रैक्टर टेलर पलटने से एक बाइक सवार की मौत। आक्रोशित ग्रामीणों ने जमुनिया नरकटियागंज मुख्य मार्ग को एक घंटे तक किया जाम। न्यूज़ 9 टाइम्स। गौनाहा पश्चिमी चंपारण बेतिया से आशिक हुसैन की रिपोर्ट। गौनाहा प्रखंड अंतर्गत मोर बेलवा गैस गोदाम के पास एक ट्रैक्टर ट्रेलर के पलटने से एक बाइक सवार की मौत गन्ना से दब जाने के कारण शनिवार को सुबह करीब 9:25 बजे हो गई। घटना के संबंध में प्रत्यक्षदर्शी गैस गोदाम कर्मी उमेश राय ने बताया कि गन्ना लादकर ले जा रहा ट्रैक्टर ड्राइवर शराब के नशे में धुत था तथा ट्रैक्टर की गति काफी तेज थी। ट्रैक्टर ड्राइवर की गलती के कारण बाइक पर सवार व्यक्ति जो बरगजवा से विक्रमपुर जा रहा था, उसके शरीर पर गन्ना लदा ट्रैक्टर टेलर पलट गया, जिससे वह व्यक्ति गन्ने से दब गया। एसएसबी के जवान जो दो टेंपू पर सवार होकर नरकटियागंज जा रहे थे, जवानों ने अपनी आँखों से देखा तथा बताया कि गन्ने से बाइक सवार दब गया है। जवानों ने गन्ना हटाकर बाइक सवार को बाहर निकालना चाहा, परंतु बहुत ज्यादा गन्ना होने के कारण वे नहीं हटा पाए। आनन फानन में जेसीबी बुलाकर गन्ने को हटाया गया तो उसमें बाइक दिखाई दिया। फिर जब गन्ना हटाया गया तो औंधे मुंह गिरा एक व्यक्ति दिखाई दिया। इसी बीच मौके का फायदा उठाकर ट्रैक्टर चालक फरार हो गया। मृत व्यक्ति की पहचान शिकारपुर थाना के विक्रमपुर निवासी हरेंद्र महतो के 50 वर्षीय पुत्र रामाशीष महतो के रूप में हुई है। मृतक के भतीजा श्याम प्रसाद कुशवाहा ने बताया कि सुबह रामाशीष महतो विक्रमपुर से बरगजवा गेहूं पिसाने गए थे। गेहूं पिसवाकर बरगजवा से लौटकर विक्रमपुर जा रहे थे। इसी बीच पहकौल से गन्ना लादकर ट्रैक्टर टेलर नरकटियागंज चीनी मिल जा रहा था। इसी बीच जमुनिया नरकटियागंज मुख्य मार्ग में चंपा गैस गोदाम के पास यह घटना घटी। थाना अध्यक्ष विनोद कुमार ने बताया कि घटना की सूचना मिली है। एसआई सुदामा कुमार और वीरेंद्र पासवान को घटनास्थल पर दलबल के साथ भेजा गया है। घटनास्थल पर उपस्थित एसआई ने बताया कि शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम हेतु बेतिया जीएमसीएच भेजा जा रहा है। इधर विक्रमपुर के स्थानीय लोगों ने ट्रैक्टर टेलर को जब्त कर विक्रमपुर गांव ले गए हैं।
आक्रोशित ग्रामीणों ने जमुनिया नरकटियागंज मुख्य सड़क को घंटों जाम कर दिया। एसआई सुदामा कुमार, वीरेंद्र पासवान तथा मुखिया प्रतिनिधि सुवालाल महतो और स्थानीय लोगों की पहल से मैट्रिक परीक्षा को देखते हुए सड़क जाम खत्म कराई गई। मृतक रामाशीष महतो अपने परिवार के भरण पोषण के लिए सब्जी बेचकर घर चलाता था। सबसे बड़े पुत्र प्रभात कुमार 22 वर्ष तथा छोटे पुत्र अंकित राज 19 वर्ष को बीए में पढ़ाता था। दोनों पुत्र बीए के फाइनल ईयर में हैं। उसकी पत्नी शेषमणि देवी का रो रो कर बुरा हाल था। वह रो रो कर बेहोश हो जाती थी कि अब परिवार की परवरिश कैसे होगी और बच्चों को कौन पढ़ाएगा। रामाशीष महतो तीन भाइयों में सबसे बड़ा था। दो छोटे भाई श्याम सुंदर प्रसाद और चंद्रभूषण कुशवाहा भी मजदूरी कर सब्जी बेचकर अपने परिवार की परवरिश करते हैं। बहन उषा देवी शादीशुदा हैं। इस घटना से विक्रमपुर गांव में मातमी और सन्नाटा छा गया है। न्यूज़ नाइन टाइम्स।
आपका?
प्रभु महतो
ये जो मृत शरीर पड़ा हुआ है इनका क्या नाम है?
रामशीष महतो।
कैसे इनकी मृत्यु हो गई है?
ये सुबह अपने घर से निकल निकल कर गए थे गेहूं लेकर बरगजवा आटा पिसवाने के लिए।
हाँ पंडित जी।
वहाँ से आ रहे थे तब तक लेके टेलर आ रहा था गन्ना लाद कर। और वो, वो ड्राइवर वो पिया हुआ था दारू बहुत कस कर पी लिया था। और रह गया उसके संभाल नहीं आया बस पलटी कर दिया इन्हीं के देह पर। मोटरसाइकिल से है।
मतलब टेलर पलटी हो गया है पलट गया है ट्रैक्टर ही पलट गया है।
हाँ जी जी जी।
इनका मृतक का क्या
और पूरा दबा गए। उसके बाद सारी जनता यहाँ आई तो जेसीबी बुलवा कर आ, सारा हटवाया गया गन्ना गन्ना हटवा कर तो अभी इनको निकाला गया।
इनका क्या नाम है मृतक का?
रामशीष महतो प्रभु महतो ग्राम विक्रमपुर।
आपका परिचय? जो मृत शरीर पड़ा हुआ है कैसे हुआ है घटना इनका?
वो तो हम नहीं थे लेकिन लोग बता रहे हैं कि सुबह में आ रहे थे गेहूं पिसाने। गेहूं पिसाने जा रहे थे ट्रैक्टर वाला पूरा ओवरलोड पिया हुआ था। और गाना देख ही रहे हैं कितना लादा हुआ है।
कैसे कह सकते हैं कि पिए हुए थे आप लोग थे नहीं तो?
लड़खड़ा के चला रहा था लोग बता रहे कि लड़खड़ा के ऐसे ऐसे घूम के चला रहा था।
अच्छा।
तो उसके बाद इनके शरीर पर आके चढ़ा के पलटी मार दिया। रॉन्ग साइड से ही चल रहा था वो। ये अपना सीधे कितने बजे की घटना है वो तो हम नहीं थे।
सुबह।
हाँ सुबह में साढ़े आठ नौ बजे के बीच में।
आपका परिचय?
मेरा परिचय मेरा थी मैडम के मौसा जी हैं अपने डॉक्टर रविरंजन कुमार रामाशीष महतो विक्रमपुर घर है इनका।
आपका नाम? इनका नाम? शरीर पड़ा हुआ है एक्सीडेंट से इनका क्या नाम है इनका सर?
रामाशीष महतो।
कैसे घटना कैसे घटना हुई है सर?
घटना वो आ रहे थे आटा चक्की से साइकिल से और इधर से गन्ना की गाड़ी जा रही थी ट्रैक्टर लोड है ना और जो है वो ट्रैक्टर सहित जो है पलटी मार दिया जिसमें वो जो है नीचे आ गया दबा गया इससे उसका मृत्यु हो
सर जी। आपका परिचय सर?
वीरेंद्र कुमार पासवान एसआई गौनाहा थाना।